आज मैं आपसे अपनी गुरु जी के साथ जन्मी शेयर कर रहे हूं कि कैसे कैसे मैं यहां पर पहुंची हूँ गुरु जी ने मुझे कैसे अपने साथ जोड़ा है आज से साथ साल पहले जो सबसे पहला मेरा सशंग है गुरु जी के साथ वो यह है कि मेरी मदर इनलॉउग को प्रॉब्लम हो गई थी पुछ ट्रज्जे हुई थी हमारे यहां पर तो हम लोग बहुत गबरा गए थे तब मैं गुरु जी को नहीं जानती थी तो में सिस्टर उस टाइम डेली रहती थी तो उसने मुझे बोला कि नेदी तो परिशान मत हो और गुरु जी सब ठीक कर देंगे तो मुझे लगा ठ ठीक है और उसका श्रद्धा भाब उसने मुझे बताया और गुरु जी ने मतलब गुरु जी की ऐसी किरपा हुई कि मेरी मदा ने लौट 28 डेस वेंटी लेटर पर रहे और सब डॉक्टर्स ने सब ने जवाब दे दिया था लेकिन गुरु जी का करिश्मा है कि मेरी ममा ब जाएंगे तो मैंने का ठीक है तो हम वहां पर डुगरी गए जब मैं पहली बार डुगरी गई तो दरबार देखा सब देखा बहुत अच्छा लगा तो उसी डुगरी में जब हम लोग वेटिंग एरिया में वेटिंग करते हैं तो वहां पर एक आंटी मेरे बिल्कुल करें मतलब आप कैसे गुरुजी से जुड़े क्योंकि मैं फर्स ताइम गए थी मुझे कुछ नहीं पता था तो मुझे आंटी ने बोला कि आंटी मुझे कैंसर था कैंसर की में लास्टेश पर थी तो अच्छा है वह शॉक्ट की भई आंटी बिल्कुल ठीक है और मेरे अच्छा ने मुझे बोला कि गुरुजी की किरपा से मेरी सारी रिपोर्ट्स अब मतलब रिसेंटली वह उस टाइम पर अपनी रिपोर्ट्स लेकर आए थी आंटी तो उन्होंने बोला कि वह सारी रिपोर्ट्स मेरी अब नेगिटिव आई है मैं बिल्कुल ठीक हूं जै तो उसके बाद सेकंड टाइं गए था इंगे फोरट तम फिफ्ट टैम गए और गुरुजी ने मतलब अलग-अलग हमें दिखाया कुछ ना कुछ वह हमें दिखाते रहे पुछ ना कुछ नब ने छोटे-छोटे से हमें चीज़ें दिखाई तो ने लगा और गुरुजी क इतने सारे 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 ने देखो करें तो उनका तो मतलब कोई शुकर्यादा नहीं करा जा सकता और अभी थोड़ टाइम पहले की बात है मेरा मतलब बढ़ आने से पहले की बात है आज 22nd है गुरुजी ने देखो मुझे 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 दिया है और करीबन दो साल पहले 21st of January को मेरे तव्यक बहुत खराब हुए थी और 1st of February को मतलब मेरे बढ़े वाले दिन मैंने सचसंग अपने घर पे रखा हुआ था लेकिन डॉक्टर ने मुझे बोला कि आपको अड्मिट करना पड़ेगा और आँटी आप इस कंडिश्में नहीं हो कि आप घर जा सको तो मेरे हस्बन ने मुझे बोला कि निधी तुम सचसंग कैंसल कर दो मुझे कुछ संगत नहीं भी बोला लेकिन मैंने बोला नहीं जब तक मेरी आखें बंद नहीं होंगी या मैं बेहोश नहीं होंगी तब तक मैं सचसंग कैंसल नहीं करूंगी क्योंकि गुरु जी को मैं अमंत्रित कर चुकी हूं मैं बुला चुकी हूं और गुरु जी आएंगे तो ये मेरे देखों अंदर विश्वाश था और गुरु जी ने मतलब 31 को उन्होंने मुझे मतलब इतनी जादा विमार थी मैं आपको बता नहीं सकते हैं लेकिन फर्स्ट जब सेंगे मतलब फर्स्ट हुआ तो सब कुछ दर्बार भी लगा सब कुछ मतलब उन्होंने गुरु जी ने अपने आपी करा और मुझे भी उन्होंने ब्लेसिंग दी ठीक करा और उस दिन उन्होंने मुझे बोला निधी आंटी आपके घर की मुझे लोकेशन जी आपका घर कहां पर है तो मैंने उनको बोला हमारा ऐसे से एड्रेस है हमारा ये घर है यहां पर तो अंकल ने मुझे बोला कहते देखो मैं आपको नहीं जानता और गुरु जी रात को मेरे सपने में आए हैं गुरुजी ने मुझे ये बोला है कि मैंने इन आटी घर पे जाना है और तुने उत्थे जाना है तो मैंने तेनों ब्लेस करना है मैंने उत्थे सारी संगत नों ब्लेस करना है ते मैं वाइट चोले चांगा तो नेका ठीक है अंकल आप जरूर आना तो अंकल आए सेम कंडे उनों नहीं नहीं देखा और उसके बांद ये उसके बाद साश्शंक शेर कर плоzekं उन्होंने बताया उसके कि एक संगत तो फिर घर पर आए तो गरुजी की जब गधी लग हुए तो उन्हों अउन्हें महा पर वाइट शूला में बाइट शूले में आया है और गुर вн Влад शूल जिंगे मैं पह सब् oncology लोगन्य एतने मिरेकल्स दिखाई तो अलव लख लख शुकर आना गुरू जी का गुरू झिले हर पल मदलब मुझे कूई क्योंकि मैं आपको अपने दिल की बात बताऊं तो मैं इतनी जल्दे विश्वाश नहीं करती लेकिन गुरुजी ने मुझे मतलब इस तरह अपने साथ जोड़ा है मतलब इतनी डीपली जड़ों के साथ उनों मुझे जोड़ा हुआ अपने साथ तो विश्वाश तो एक कुछ भी कहें लेकिन मुझे गुरुजी के मतलब उपर अपने से ज्यादा मैं किसी मतलब चीज पर बिलीव ने करते लेकिन मुझे गुरुजी के उपर पूरा विश्वाश है उन्होंने हमेशा मेरा हाथ पकड़ के रख एंधर अधर चीज में सिर्फ गुरुजी का नाम 15th of July को मेरे हजबन का बड़े होता है और 19th of July को उनको रात को मतलब एकदम तब्वेत उनकी खराब हो गई और मुझे लगा चायद उनको कोविट ना हो एकदम टेंपरेचर हुआ 102 टेंपरेचर हुआ शिवरिंग हुई तो मैं उनको दूसरे रों मां इसलेट कर दिया और उनकी तर्वियत बहुत खराब हुई लैक वो एक मन्त तक जैसे हम पहले तो मैं 3-4 डेस समझ नहीं आया हमने कोविट टेस्ट कराया तो कुछ समझ नहीं आ रहा था कि यह क्या सब टेस्ट नेगटिव आ रहे थे तो उसके बाद हम लोग मैक्स में गए तो मुझे मेरे मेरी जीजा नी डॉक्टर है तो उन्होंने मुझे बोला कि यह वाला टेस्स कराओ तो उनको नेमोनिया आया टेस में मटिबल पैचीज आए हम लोग मैक्स में गए जैसी हम लोग गए तो डॉक्टर्स ने उनको एकदम लिटा दिया और जी इनको एडमिट करना पड़ेगा यह आपको दिखना पड़ेगा फट आप 20 डेस आप इनसे मिलने सकते हैं मैं का सर ऐसा है अगर उनको कोविड हो होता तो आप को विट में रख लेते लेकिन उन्होंने बोला नहीं हम सपेक्टन में रखेंगे तो मैं नहीं सब्सक्राइब हलोगी आफ्मे कैश्ड और वहाँ पर हम इनको रख देंगे तो डॉक्टर्स और मेरी आपस में बहस होती रही मैंने का नहीं मैं इनको नहीं रखूंगे ऐसे और मैंने सिर्फ गुरुजी का नाम लिया मैंने का गुरुजी जो आपको मन्जूर है वो मेरी सराखों पर मतलब वहां उन्होंने कंडिशन ऐसी बना दी ती सिर्फ पर लेड़ी एक मैं और मेरे चारों तरफ डॉक्टर से मेरे भईया मेरे साथ थे बड़े भईया भी साथ थे तो उन्होंने मुझे बोला निती तुम भई मेरे हजबन को यहां एड्मिट करा दो तो मैंने का नहीं ब कि मैं तुम्हारे साथ हूं और जैसे जो मैं शब्द बोल रहे थी वो गुरुजी मुझे बुलवा रहे थी शब्द वहां पर उन्हों नहीं हम लोग पहले बात करेंगे डिसकस करेंगे देन हम लोग वापिस आएंगे तब हम देखते हमने करना गया हम वापिस आगए घर वापिस आए हम सेकिंड डॉक्टर पर गए अपिनिंग लिए उसकी उन्होंने मेडिशन दी और अब जो मैं आपको ससंग बता रहे हूं थोड़ा सा डीपली ससंग है उसके बाद जब हम लोग घर आए और घर आने के बाद मेरे मतलब हस्बन की तब्यक्त इतनी कराब तो म उन्होंने का मुझे निधी एडमिट करा दे में तब्यक्त खराब है तो ठीक है हम उसके नेक्स टे हम लोग दुबारा टू डेस के बाद हम लोग पहां गए चंडीगड और वहां हम डॉक्टर के पास गए और तो हमने डॉक्टर को दिखा दिया तो उन्होंने हमें बोला चंडीगड में और जिसने मुझे गुरुजी के बारे में बताया था वो सिस्टर मेरी लंच बना रही थी अपने लिए और उसको गुरुजी का जैसी ध्यान आए तो गुरुजी ने बोला कि यह चाय परशान तुमने अपने जीजागे को देनी है तो उसने बोला वी ऐसे में जो यह बहिए जेवा तो वहां अम grabsij contain में हैं और मपर चंडीगड में कैसे तो कुछ नहीं वो अपाना चाहिच अपना है उसने बनाया और मैंने उसको कॉल कर रहा बहिक कहा पर हो तो उसने बोला मैं रूम पर हूं तो मैंने चलुझ ठीक है हम लोग रूम नमबर बता और जैसी हम लोग पहुंचे तो चाय परशाद दिए असाट में प्राधी छीपर नुक्ति अ संत्ध हो मेरे ज़्मित लीया अन्युक्त 0 फोड़ीं सी उन्होंने ब्लाथी अर्पर आप कि प्रिट यह कोई बात नहीं हम लोग घर आ गए और जो परसन आज यह कह रहा है कि मुझे एडमिट कराओ मुझे प्लीज आप एडमिट करा दो और जब हम लोग घर पे आए हैं और मेरी सिस्टर ने वहां पर मेरी हस्बंड को अपने यहां से गले में से पैंडेंट उतार कि कि मतलब इतने सही कंडिशन थी वो इतना ठीक होए थे मुझे बोलते कि निती में ऑफिस जला जाओ जो परसन आज मुझे यह कह रहा है कि मुझे एडमिट करा दो और वहां उन्होंने परशाद लिया पैंडेंट गुरु जी का पहना और जै गुरु जी बोला और नेक्स जादा है कि मेरा जनम दीन होता है यह या बच्य नई है मेरे हस्बें का होता है तो उसके आसपास इतनी ज्यादा मतलब फीसिकल्स ना जादा बीमॉर जाता है नंहीं तो वह कुछ नकुछ हमारे कश्ट कुत रहे होते हैं यह क्या होता है एक खूझी की महिमक है की और यहB आप मतलब एक और मैंने आपसे ससंग शेयर कराए जय गुरुजी और इसे चुटोड़ी बहुत सारे ससंग है अभी लास्ट एर का ससंग है जब मुझे निमूनिया हुआ दो साल पहले तो लास्ट एर मेरी तब में को ब्रिधिंग में प्रॉब्लम होती थी तो लास्ट एर भ आपके लिए पनीर के और प्याश के पकोड़ी बनाए उस दिन और उस दिन में तब्यत इतनी खाराव हो ले थी कि मुझे मतलब सांस खीच के मुझे लेनी पड़ रहे थी और मैंने गुरुजी के लिए बना कि जैसे पकोड़ी रखे तो मैंने यहां पर पर्रशाद रखा और मैंने गुरुजी को बोला गुरुजी आप मुझे इतनी हिंमत दो कि मैं आपके लिए बना सकूँ और मुझ में इतनी हिम्मत ही नहीं होगी मैं कैसे बनाऊंग यां बताऊं और मैं यहां पर पर्शाहत रखा और पाशन भोग लगाया मैं अपनी प्लेट नहीं ऄगीं हो सब्मंदीर आपीस आई मैंने प्लेट अप्ली उठाई है से और पिरमे उसके बाद अपने रूम में गई तो आप यखीन नी करोगे जब में रूम में गयी हूं उस टाइम पे मतलब में अ rema मेरी प्लेट में तेन पनीर के पखोड़े थे और चार प्याज के पखोड़े थे और जब में ने जैसी वह खाना स्टार्ट करा तो मेरी प्लेट में से मतलब ऑटमेटिकले उस में से मुझे नहीं समझाया आज तक देखो मुझे नहीं पता चला उसमें से एक प्याज का जो पकोड़ा था वो गायब हो गया और मैं उसको देख रहे हूं कि गया कहां कहां गया मैंने सारे में ढूंडा लेकि मुझे मतलब मिला ही नहीं कहीं पे जैसे वह गुरुजी ने टेस्ट करा ओ हो गुरुजी ने खाया हो उस चीज का देखो मिरको नहीं पता यह मेरा लास्ट यार का स्थग के गुरुजी के साथ बंदू के ने मुझे जब भी दिखाया है ना Always मिरेकल दिखाया है उन्होंने जैसे मुझे छोटी सी पांते यकीन नहीं होता कि हाँ यह चीज हुई है तो शायद यह ऐसी हो गई होगी मतलब हम भी अपने मन में कहीं बार सोचते हैं कि अगर यह साइन आया तो शायद यह ऐसे आ गया होगा लेकिन उन्होंने ऐसा दिखाया है कि जिसको हम जु और यह एक को बता नहीं सकती है अभी सथसंग तो बहुत सारी देखो याद आते रहते हैं अभी संथ्ट यह भी करीबन दो साल पहले की बात है जैनवरी की मेरी ममा पहली बार डेली गए थे गुरुजी के मंदिर बड़े मंदिर तो ममा टायबिटिक है उनको शूगर की प मंदीर में गए तो ममा को वहाँ पर अपना ये गाजर का हलवा होते हैं वह परशाद मिला और चाह परशाद तो ममी ने परशाद ले लिया हमने भी सपने खालियां परशाद लिया हम लोग वापीस आ गई तो जब हम लोग की शुगर न बहुत ज्याद़ा बढ़ गई और तकरिबन 600 ममी की शुगर हो गई थी 600 से प्लस हो गई थी और उन्हें होस्पिटलाइज कर आ गया तो ममी बोलते भी मैं गुरुजी के वहा गई थी और गुरुजी ने देखो मेरी शुकर इतनी बढ़ा दी यह हुआ वह हुआ तो मैंने उन्हें कुछ नहीं कहा मैंने कोई मान देखो परमात्मा ने अपने आप सब बताना है और डॉक्टर्स ने उनको एड्मिट करा तो मैं मैंने ममा को इब बोला मैंने का ममा देखो कर दो कहते हैं हम लोग कहते हैं मतला बच्चे अपने पैरांट्स के आगे और पैर tribun अपने बच्चों के अगे मजबूर हो जाते और हम अश्मते भीहीं है मैंने कम मतलब गुरु जी को कुछ यह की गुरुजी मेरे तेम कर दो कुछ नहीं मैंने ने by ओने बोदा मेरी मखे तीन दिन का टैम देरी है और मेरी ममा ठीक हो नहीं यह बस है और यह बात है रात को 11 11 अगरा मैं दाना बैने को बूला और नेक्स टे मतलब नेक्स टे मॉर्निंग मुझे यह सुने में आए कि ममा की तबियत थोड़ी ठीक है और आप यकीन करोगे तीन दिन के अंदर मतलब ममा की तबियत बहुत ज्यादा बेटर और वो अपने घर आ चुके थे थे थ्री डेस के अंदर मतलब मैं आपको अपना इंदार हूं कि मैं थोड़ी जिसे मुलते हैं कि नहीं गुरुजी नहीं ऐसे नहीं हम देदो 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 कर नहीं मतलब परमात्मा को पता है कि उन्होंने हमें क्या देना है कब देना है मतलब किस उसमें देना है हमें सिर्फ हम जब गुरुजी आ आज गुरुजी ने अपने साथ मतलब इतने टाइम से हमें जोड किया, आज गुरुजी ने मतलब ऐसा बना दिया है कि अगर मैं आज ये भी गुरुजी को मैंने उजिन ये बोला, गुरुजी आप सुख शान्ती देना, आप येकिन ये करोगे, मैंने गुरुजी के आगे, मतलब जब यह चीज बोली तो same day मुझे कोई ऐसा मैसेज आया गुरू जी की तरफ से तो उसमें ये mention था उसमें सुख और शांती के बारे में ही कुछ लिखा हुआ था कि गुरू जी को पता है उनों ने क्या देना है मतलब आपने ये चीज भी नहीं मांगने गुरू जी से और आज मतलब गुरू जी ने मैं आपको क्या बता हूँ मतलब गुरू जी एक सेकंड के अंदर समटाइम ऐसा होते है कि एक सेकंड के अंदर गुरू जी हमारी मतलब बातों को मानते है एक सेकंड में और कई बर मुलति गुरु जी नहीं बस मैं आपको नहीं और अजमा सकती, मैं आपको नहीं यह कह सकती कि गुरु जी है, नहीं है, लाइफ है, क्या है, नहीं, क्योंकि मुझे पता है, परमात्मा है, 200% है, हमारे साथ है, देखो हम परमात्मा के साथ है, परमात होना चाहिए ऐसा हो तो उन्होंने विदिना मिनट विदिना सेकंड्स मिनट तो बहुत दोलिए मैं मुझे दिखाया है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ आप देखो हमने परमात्मा को नहीं देखा आज अगर इतनी करोणों की अर्वों की मतलब इतनी दुनिया में किसी ने परमात्मा को नहीं देखा लेकिन हम कैसे मानते हैं कि परमात्मा कोई कहता है मेरी मुरादिस मां से पूरी हुई है मेरी मुरादिस भगवान से पूरी है म मैं उसको मान देए लेकिन गुरुजी कि साथ जब से हम जुड़े हैं मतलब गुरुजी ने निकाला भर उसको को अज इसा नहीं कि में इंगर तोiben इन उसके मेड बहुत आया है लेकिन उन्होंने जैसे हमें कश्ट दिये हैं मतलब उसे जैसे फूल की तरह मतलब हम अपने बच्चे को निकालते हैं तो उन्होंने गुरुजी ने इस तरह अपने बच्चे की तरह उस कश्ट में से निकाला है तो इससे मतलब बड़ी बात क्या होगी कि मतलब परमात्मा हम हमारे साथ हैं और हम प्रमात्मा को मानते हैं और मैं आप से अभी एक मतलब एक बिल्कुल रिसेंट सा शेयर करती हूं अभी थोड़े दिन पहले की बात है कि तक्रीबन 20-22 दिन मतलब यह जब यह 21 अभी स्टार्ट हुआ है अभी क्या हुआ जैसे हम लोग गुरुजी का दर्बार लगाया हुआ हमें और 22nd मार्स 2020 से मैं गुरुजी का हम लोग यहां पर ससंग करते हैं और गुरुजी की आर्थी करते हैं ससंग करते हैं और गदी गुरुजी की लगायी हुई है हाँ घर पे तो मेरा बेटा वो मुझे कहता है ममा आप जैसे गुरुजी की यहां कुछ पी जैसे हम लोग यहां पर शाहत रखते हैं हम कुछ भी गुरु जी आगे रगते हैं तो ममा गुरु जी कैसे खाते हैं आपके बताओ तो मैंने अपने बेटे को बोला में इनका बेटा गुरु जी ना भोग लगाते हैं या आपको अपने आप पता चेलेगा कि कैसे लगाते हैं तो मेरा बेटा क्या करता है यह जैसे मत मतलब पशाद है तो उसमें यह लिए कैंडी का उसने बॉक्स रखा और यह हमने थाली में लगाया तो एक सस्थन मतलब बिल्कुल मिरेकल मतलब आपके सामने जो आज में अभी शेयर करूंगे आपसे तो हमने आरती की थाली लिए अभी थाली में हमने ऐसे लाइन लगा दी यह कैंडी की और सेंटर में जोच चलाई और आरती हो गई सब हो गया उसके नेक्स ट्रे जब हम आती करने लगे तो मैंने उसको लाइन को जैसे मैं चेक करा एकदम देखा तो उसमें से मुझे यह कैंडी का मतलब रैपर है कैंडी है आपको से कुछ भी बोल सकते हैं यह उसके बीच में जब मैंने लगाया था तो इसके बीच में कैंडी टी टॉ ऐसे मैंने उसको जब चेक करा, तो एसके अंदर देखें, रेपर उपर से भी बंध है, और रेपर नीचे से भी बंध है. मतलब है, इसमें कुछ बी जार नहीं है, यह कुछ पेस्टिंग और कुछ भी यहीं, और इसके अंदर से तौफी नहीं थी इसके अंदर तो जब मैंने देखा और मैंने का जै गुरुजी मैंने अपने मन में बोला जै गुरुजी ने भोग लगाया और वो मुझे लगा मेरे शायद मुझे पहले लगा मेरे बेटे ने तौफी खाई है तो मैंने जब उसको देखो बोला जो मजरे से भुछा है ममاز गुइसा उसको पोला मैंका नवंच इतर और मैं आपको दिखाते हूं तो मेरा डामरा पास आया और मैंने उसको तो यह दिखाया में गाडेखो लवाणamiento की रैपर हैं नि मुझा इसके लोग लगाते हैं और गुरुजी டे चोटे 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 मतलब चीजों में हमारे गुरूजी नजर आते हैं कि इतनी से भी चीज़े तो नहीं गुरूजी मतलब ओल्वेज हम लोग यही कहते हैं और उस दिन मेरे बेटे को भी देखो इसमिला कि गुरूजी ऐसी अच्छा मंँद्दी ओंए अि वाहते हैं और जैगुरुजी ये मेरा भी 2021 का रिसेंटली ससंग है जो मैंने टॉफी परशाद करें ससंग आपसे शेयर करें और गुरुजी ने इस जर्णी में मुझे बहुत सारे मतलब ससंग न दिखाए हैं बहुत सारा गुरुजी ने मौका दिया अपने पास बिठाने का अपने कि अच्छे थी मेन आप सब्चलिकरा अबयदा करें सब्सक्राइब कि तरफ से उन्हें हमारे स्पार वयर्य चे से का माधमा आप नीचात की में मौकारप और ऊपर northern katiborg के तो लेकिन गुरूजी मुझे इतने प्रैभवान को मानना जाना आना परशार्ड लेना खाना इतना लेकिन आज आज जहाँ पर मैं गुरुजी के सामने के अहां अबनाया है सिम्झने का मोगनेख समात्मां ने ही काबिल बनाया है स्बस्जाने में समझने긴 रहे हम शरीर के अंदर ये चीजने डाल लेगा कि परमात्मा होते जारा है क्या घग्वान क्या है गुरुजी क्या है उन्होंने खुद मतलब हमें बताया है और खुद ही उन्होंने देखो हमारे साथ अपना ये प्यार सब कुछ उन्होंने ये हमसे शेयर करा है हमें मौका दिया है आपके साथ सब कुछ शेयर करने का तो मैं अपने आपको बहुत लगी फिल करती हूं कि हां भी आपने ह कुछ भी कोई copy में कुछ नहीं लिखा मैं आपके सामने उसी time जो मुझे पर्मातना अपने आगी अपने साथ बिठा गे जो बुल estasa और चाहते हैं मैं आपके सामने वही ससंद कुछ नहीं लिखा सब कुछ मैं आपके मैं लाइफ ससन शेयर कर रही हूं और गुरुजी की बहुत-बहुत ब्लेसिंग है गुरुजी मतलब मैं आपको कुछ नहीं बता सकती एक मुझे छोटा सा ससन याद आ रहा है डूगरी का ससन याद आ गया जैसे मिंटों में गुरुजी मतलब चीज को पूरा कर देया है यह स पहुचे तकरीबन मतलब मेरे साथ 2-3 आणटी और थी और हम लोग डूगरी पहुच गए शिक्स फिटेन शिक्स सटी के आसपास हम लोग डूगरी पहुच गए थे और उस दिन वहां पर हमारी सेवा नहीं थी लेकिन हम आग गए और मेरे मन में गुरुजी की सेवा का भा कि हमने मास सेवा करने गए और थिटीक फर्स्स में को रश भी बहुत जादा होता हूं अरो हूं आप इसका अंकल पीछे से आते हैं अंटी आप अंदर आउयो फट अफट आफट आतावरा जय गुरू जी हम अंदर गए और आपहन पर मेरे सेवा लगई उन्हों नेलाग चुआ बीदर दिन और अनले मतले सा उस दिन गुरूजी ने चार पांक जगा में सेवे लगवाए है कि और उस दिन गुरु जी का मैंने पेहले नहीं अभी तक देखा था नो जब नगर पर शान के लिए भोग लिए जसा उनके परणा के लिए गता हैं तटो मेरे सामने से तीन चारे आरहे थे रमातमा मैं Mohammad आप यकीन ने करोगे मैंने सिर्फ इतने शब्द अपने मन में गए हैं और उन अंकल ने मुझे वाज मारी आउंटी तो मैंने का हंजी आप आओ तो मैंने चैगुरी जी बोला और मैं उनके साथ चले गई और इतने में उनकी प्लेट में गुलाब के पते भी थे वहां पर औ अपने पास रख लिए और फिर मैं वहां उनके साथ गई ऐसे वादानों के साथ वहां पर जहां पर लंगर परशाद बन रहा था वहां पर उन्होंने मुझे मतलब उनके साथ परमात्मा ने मुझे मुझे मौका दिया कि वहां उन्होंने परशाद डाला और मैंने उनके सा देखो गुरुजी के वहाँ भूग लगवाया यह देखो मैं सिर्फ मन में सोचा मतलब विदिना सेकंड गुरुजी ने एक चीज़ पूरी करें विदिना सेकंड और मैंने देखा अगर हम लोग अपने मन में कुछ भी सचे मन से अगर आप कुछ भी सोचते हो तो वो विदि विदिना सेकंड गुरुजी पूरी करते हैं मतलब मेंट दिन साल तो बहुत दूर की बात हैं विदिना सेकंड सिर्फ आपके भाव क्लेर होने चाहिए आपके अंदर शुरद्धा होनी चाहिए गुरुजी के प्रति कि आप जो कर रहे हो वह 100% अपना दे रहे हूं और यह मेरा एक और मैंने आपसे ससंग शेयर करा जैगुरुजी और मुझे नहीं पता मैं कौन-कौन से ससंग शेयर कर रही हैं और गुरुजी दिखो कर वा रहे हैं कहां से घुमा के मुझे कहां ले आते हैं फिर घुमा के मुझे महां ले आते हैं और अब मैं मतलब इतने ह descriptions कभी कुछ कभी कुछ गूरू जीने चिनल तो चोटी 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 एसी चीजसें दिखाई है ससक्ँ के बीच में भी कि ऐसे miracles ने देखो दिखाए है गूरू जी ने तो उसका मतलब लख लख शुकराना और अपने साथ गुरुजी का जोड़े रखने का लख लख शुक्राना मेरे परमात्मा का लख लख शुक्राना और इस सब के साथ मैं आपको यहीं बोलूँगी जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, शुक्राना मेरे मालिक, शुक्राना जय गूरुजी, धन्धन गूरुजी, जय जय गूरुजी, वावा गूरुजी, शुक्राना गूरुजी